नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूपी रेस चानल में स्वागत है मैं हूँ हरी नरायन यादो और आप सभी देख रहे हैं वीडियो यूपी रेस चानल के माध्यम से आज इस वीडियो में मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि घोड़े का जो बच्चा रहता है छकड़ी नाकंद जैसे 15 मंथ का या 18 मंथ का या 2 साल का तो कैसे उसका हम लोग अंदाजा अन्भाव लगाएंगे और परखेंगे कि यह घोड़ा आगे चल कर कैसा बनेगा इसी तोर पे इस वीडियो में आप सभी को विश्यस जनकारी मैं बताने वाला हूँ आप सभी हमारे दर्सक यहों भीवर्स गड़ इस वीडियो में लाश्ट तक बने रहें और आगे तक घोड़े का अन्भाव अंदाजा हमारे इस इट्यूब चैनल के द्वारा पाते रहें आप सभी को बता दों तो इस गोड़ा दोड़ा इस गोड़े के मालिक का नाम है बिजे उर्फ चंकी सिंग जो उनके पिता जी का नाम है शिरी जगदिश सिंग और इनका आप सभी को आड्रेस पता बता दूँ तो ग्राम पड़ता है हैवदपूर थाना मधवन जिला मव उत्तरप्रदेश आगे आप सभी को बता दूँ इस घोड़े से संबंदित जनकारी तो यह घोड़ा भी उम्र में नाकंध है और इसका रंग आप देख रहे हैं कि बिल्कुल यह सुरंग कलर का यह घोड़ा है और इसकी हाइट अंठावन इंच के करीम में है और यह घोड़ा अपने जो भी प में जैसे यह घोड़ा तंदुरुस्त होगा शरीर से और इस घोड़े के अंदर जितना पावर आएगा और जितना इस घोड़े के अंदर इस्टेमना बनेगा तो यह घोड़ा आगे चलकर अच्छा ट्रेनिंग दिया जाएगा तो अपना एक कला का परदर्शन जो देखने के लाइक रहेगा इसी तरह इस घोड़े का अंभाव लगया जाता है कि जो घोड़ा आप घोड़े पे बैठ गए और घोड़ा जीधर आप चाहते हैं ले जाने के लिए घोड़ा जा रहा उधर तो जैसे जैसे आप घोड़े को बढ़ा रहा है और घोड़ा जो घोड़ा अच्छे तरह से अपना राउंड पूरा किया है और जिधर चाहे सवार उधर ले जाए तो अच्छे तरह से गया है और आया है और आकर अपने अस्थान पे खड़ा हो गया है तो इससे अनभव इस घोड़े का लगा सकते हैं आपकी यह घोड़ा आगे चलकर कै अब आप इस वीडियो में देख रहा हैं कि दोसरा गोड़ा तैयार किया जा रहा है और इस गोड़े पे सिट रखकर अभी यह भी घोड़ा जाएगा अपने फिड़ में अपने दोड़ का परदर्शन दिखाएगा आप सभी को बता दो तो इस गोड़े के उमर के बारे में यह गोड़ा भी काफी बहुत कम एज का है और इस गोड़े का स्वेम एक अंदाजा लिया जा रहा है कि यह गोड़ा कितना चंचल है और कितना सुभाव का अच्छा है यह गोड़ा भी बहुत जो आप देख रहे हैं कि इसका कलर नीला सबजा में आएगा और यह गोड़ा कि हाइट आप बिल्कुल देख रहे हैं कि बहुत कम है और इस घोड़े को आगे अभी इस गोल राउंड में आप देख रहे हैं कि बहुत सुन्दर सा पहरबाजी में अपना राउंड पूरा कर रहा है इसी हिसाब से घोड़े का बच्चा जो रहता है नाकन छकड़ी और खान पान के हिसाब से जब गोड़ा टाइट हो जाता है शरीर से तंदुरुस्त हो जाता है तो उसी हिसाब से अंदाजा लगा लिया जाता है कि या गोडा को बनाया जाए और ट्रेनिंग दिया जाए तो आगे चल कर कैसा बनेगा उसका टेस्ट लिया जाता है तो इस वीडियो में जनकारी आप सभी को अच्छा लगा हो तो हमारी इस कमेंट बाक्स में जरूर लिखें और इस वीडियो का लाइक करें आगे तक सेयर फालो करते रहें जाएंग जय भारत